let's do question number 47th of exercise 5a that is arithmetic progression question number 47 is a sum of 2800 is to be used to award four prizes 2800 का sum use किया गया award करने के लिए four prizes को if each price after the first is 200 less than the preceding price अगर हर एक price पहले price से 200 less है तो find the value of each of the prices तो हमें सारे prices की value बताने है तो कितनी होगी हमें पता है total price money कितना था total price money था हमारा 2800 रुपीज राइट अब हमें first price कितने का देना है वो नहीं पता है बस ये पता है हर एक price का amount 200 रुपीज लेस हो जाता है पहले वाले से तो हमने let का लिए let the first price be first price भी x रुपीज रुपीज x का है तो second price कितने का हो जाएगा second price हो जाएगा that is x-200 और third price कितना का हो जाएगा third price हो जाएगा जो second का था जो second का था उसमें से 200 रुपीज माइनस that is x-400 हो गया इसी तरीके से fourth price क्या हो गया फोर्थ प्राइज हो गया जो थर्ड का आया उसमें 200 रुपीज माइनस that is x-600 हो गया right अब क्या कह रहा है हमारी ap बन गई ap देखी क्या बनी x बन या x-200 बना x-400 बना x-600 बना and so on right so on अब एक चीज इंपोर्टेंट कह रहा है कि the sum of 2800 is to be used to award four prizes मतलब चारे चारो एवोर्च का सम हमारा 2800 है right तो हमने सब को add कर लिया तो कितना आया x plus दूसरा आया था x-200 plus x-400 और plus x-600 ये आया हमारा 2800 का right तो हमारी x की value निकाल लिया तो सारे x add कर लिया तो ये आया 4x minus ये कितना आया 200 plus 400 600 600 plus 600 is 1200 equals to 2800 तो ये आ गया हमारा 4x equals to 2800 plus 1200 होगे इदर आके तो 4x आ गया हमारा 4000 तो x कितना आ गया 4000 upon 4 that is 1000 आ गया अब हमारा x की value 1000 आ गया तो हमारा first price कितने का आ गया first price आ गया हमारा rupees 1000 का second price आ गया हमारा x minus 200 था so that means 1000 minus 200 that is 800 rupees का आ गया right third price आ गया हमारा x minus 400 था that means 1000 minus 400 तो हम कह सकते हैं rupees 600 का आ गया और fourth price हमारा था x minus 600 का so that means 1000 में से हमें 600 घटाना था तो that means fourth price था हमारा 400 rupees का is the answer let's do question number 48 of exercise 5a that is arithmetic progression question number 48 is find how many integers between 200 and 500 are divisible by 8 200 और 500 के बीच में कितने numbers आते हैं जो की divisible by 8 है तो कैसे निकालेंगे देखिए अगर 200 देखें तो 200 और से जादा बताना है 200 हमारा 8 से divisible होता है लेकिन 200 से next कौन सा होगा उसमें 8 जोड़ दीजे तो 208 आ जाएगा तो हमारा first number पता चल गए 208 है फिर 216 है फिर 224 है and so on लेकिन हमें कहां तक बताना है 500 तक बताना है that is 504 और 504 में से 8 less होगा that means that means 496 तो हमारा last number कितना आएगा 496 आएगा अब हम इसमें ये निकाल लिए कितनी terms है कितने integers है तो हम क्या करेंगे पहले A निकाल लिएगे A क्या हुई हमारी first term that is 208 और D क्या हुआ या तो आप इन दोनों इसमें से इसे minus कर लिए या हमें पता है कि divisibility of 8 निकाला है तो 8 ही आएगी D तो देखिए 216 में से मैंने 208 minus किया तो हमारा 8 ही आया अब हमें nth term का निकालना है कि कितनी terms है तो उसका formula था A plus N minus 1 into D तो हमारी nth term last term क्या है 496 तो 496 equals to A है हमारा 208 plus N हमें पता नहीं और D है हमारा 8 तो अब brackets open कर देंगे तो यह आगया 208 plus 8 N minus 8 अब 496 208 plus का है और 8 minus का है तो आप उसमें subtract हो गए sign बढ़े वाले का लग गया plus 8 N तो 8 N कितना आ गया 496 में उधर जाके 200 minus का हो गया तो 8 N आ गया हमारा 296 तो N कितना आ गया that means 296 upon 8 तो 8 3s are 24 56 8 7s are 56 तो इसका मतलब 37 values है किसके बीच में 200 से 500 के बीच में ऐसे integers की जो की 8 से divide होते हैं तो यहां लेख सकते हैं hence there are 37 integers between 200 and 500 which are divisible by 8 which are divisible by 8 answer